नमस्कार और वेलकम टू फुटबल ट्यूब अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत फुलिएगा अब इसका होस नेशन बन चुका है और क्योंकि इससे पहले इक्वाडोर को होस नेशन मान दिया गया था और ऐसा expect किया जा रहा था कि इक्वाडोर इस बार का कोपाए अमारिका होस करेगा लेकिन बाद में इक्वाडोर ने पुल आ उड़ कर लिया और जिसके बाद यूठ holiday स्टेर्स को इसके होस्टिंग राइट दे दिए गए अब शुरू होगा ये 20 जुन को और इसका फाइनल खेला जाएगा 14 जुलाइ 2024 अब जान लेते हैं कि कौन के कैफ अब जान लेते हैं कि इस कॉंपेटिशन में कौन कौन से 2 जहाएगी जो कर्मेबॉल की 10 टीम्З होगी उनको डारेक्ट क्वालिफिकेशन मिल जाएगा उनको को कौई क्वालिफिकेशन रांड नहीं खेलना जितनी भी 10 टीम्हें है वो डारेक्ट क्वालिफई करेगी कोपाअमेरीका 2024 के लिए वहीं जो जो कोन के कैफ etas later वो क्वालिफाई करेगी 2023-2024 के काल केकफ Nations League से जैसे आपको पता होगा, येरोप में खेले जाती यूठ केकर नेशन लिगुुए उसी दरह चाहरा से और 24 का quarter final round है जिसने भी quarter final round जीता है मतलब जो semi final के लिए qualify कर गया था उन्होंने qualify कर लिया है कोपा अमेरिका 2024 के लिए इसका मतलब जमाइका, मेक्सिको, पनामा और United States इन्होंने अपना quarter final का round जीत लिया था कौन के कैफ Nations League में इसलिए इन्होंने qualify कर लिया तो 4 teams तो यहां से आ गई और बाकी की 2 बची भी teams आएगी play in round winner से इसमें क्या होगा जो भी team quarter final हार गी थी Nations League का, उनके बीच आपस में match कर वाए जाएंगे जो 2 best team होगी, वो भी qualify कर लेगी यहाँ पर अगर आपका ये question है कि जिस तरह से 10 team आई है कौन में बोल से direct qualify करके उस तरह से कौन के कैफ से क्यों नहीं आ सकती तो देखिए जो Copa America है वो एक particular dedicated competition है North America और जो बाकी की 2 बची भी teams हैं वो आएगी play in round winner से play in round winner में क्या होगा जो भी team quarter final हार गी थी nations league का उनके बीच आपसे match करवाई जाएंगे और जो दो best team होगी वो भी qualify कर लेगी Copa America 2024 के लिए यहाँ पर अगर आपका ये question है कि जिस तरह से 10 team कौन में बोल में qualify कर लेगी direct qualify किया था इनों ने उसी तरह से कौन के कैफ में भी 6 teams direct qualify क्यों नहीं कर पाई तो देखिए जो Copa America है वो particular dedicated football competition है South America का यानि के कौन में बोल का इसी वज़े से इनको direct qualification मिला है और जो कौन के कैफ है उनका अपना खुद का competition है उसका नाम है gold cup तो इसलिए इस competition को और ज़ादा expand करने के लिए कौन के कैफ की 6 teams भी add की गई है I hope अब आप ये समझ गई होंगे अब जानते हैं कि इसका format क्या होगा जो finals खेले जाएंगे उसका format कैसा होगा तो 16 teams है इनको 4 groups में divided कर दिया गया है हर group में से जो 2 top की team होगी वो qualify करेगी quarter final round के लिए और उस तरह से उसके बाद knockout round of course वहाँ से शुरू हो जाएंगे semi final and then final खेले जाएगा 14th of July 2024 को तो ये थी information about Copa America 2024 आने वाले वीडियोज में मैं इसकी जितनी भी important information होगी वो मैं cover करता रहूँगा अगर आप ऐसी information और चाते हैं तो इस channel को subscribe करना मत फूलिएगा वीडियो अगर पसंद आया तो इसे like और share भी कर सकते हैं इसी note के साथ ये है इस वीडियो का अंत thanks for listening मिलते हैं आपसे next वीडियो में till then play football and stay safe